Hello everybody, in this video I will discuss the magnetic behavior of coordination compound. देखिए क्वेश्चन है हमारा NiCO4 तथा NiCl4 2- द्वारा किस प्रकार का चुंबकीय व्यवहार अपेक्षित किया जाता है और क्यों। यानी क्वेश्चन में हमसे पूछा है जो हमने कोऑर्डिनेशन वाले कंपाउंड लिए हैं ये किस प्रकार का मैग्नेटिक बिहेवियर शो करेंगे। तो ठीक है, इसका आंसर हम देखते हैं। NiCO4 में निकिल की ऑक्सीकरण अवस्था शून्य होती है। जो हमारा NiCO4 का कंपाउंड है इसकी ऑक्सीजन स्टेट क्या होगी, शून्य होगी। यह इसलिए हो रही है जो कार्बोनिल लिगेंड है यानी CO, ये क्या है हमारे एक न्यूट्रल लिगेंड है और कंपाउंड पे कोई भी चार्ज नहीं है, इसलिए इसकी ऑक्सीकरण अवस्था शून्य है। जबकि NiCl4 2- में यह प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था दिखा रहा है। यह इसलिए हो रहा है क्योंकि NiCl4 में ओवरऑल चार्ज माइनस टू है और साथ ही Cl4 जो लिगेंड है यह क्या है, एक ऋणात्मक लिगेंड है, यह माइनस वन ऑक्सीकरण स्टेट शो करता है किसी भी कंपाउंड में। NiCO4 जो कंपाउंड है यह sp3 संकरण शो कर रहा है, यानी इसमें sp3 हाइब्रिडाइजेशन है और इसका स्ट्रक्चर क्या है, चतुष्फलकीय है यानी टेट्राहेड्रल है। उपयुक्त चित्र से स्पष्ट है NiCO4 चतुष्फलकी तथा प्रतिचुंबकीय है, जबकि NiCl4 2- चतुष्फलकी तथा अनुचुंबकीय है। अब दोनों स्ट्रक्चर की संरचना क्या है, चतुष्फलकी यानी सेम है, लेकिन दोनों का मैग्नेटिक बिहेवियर क्या है, डिफरेंट है। NiCO4 में जो मैग्नेटिक बिहेवियर है यह क्या है, प्रतिचुंबकीय, जबकि NiCl4 2- में इसका मैग्नेटिक बिहेवियर क्या है, अनुचुंबकीय है। दोनों का स्ट्रक्चर सेम होने के बाद भी इसका जो मैग्नेटिक बिहेवियर क्या हो रहा है, बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है। NiCl4 2- की अनुचुंबकीय प्रकृति अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति के कारण है। कहने का अर्थ यह है, अगर किसी भी कंपाउंड में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसकी प्रकृति अनुचुंबकीय हो जाएगी। अगर किसी कंपाउंड में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे तो उसकी प्रकृति क्या हो जाएगी, प्रतिचुंबकीय हो जाएगी। अब हमने दोनों कंपाउंड का संकरण नीचे कराया है। अब इसमें हम देखते हैं किस कंपाउंड में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और किस कंपाउंड में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है। निकिल एटम का जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं तो थ्री डी ऑर्बिटल में एट इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा फोर एस ऑर्बिटल में टू इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा फोर पी ऑर्बिटल में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। जब निकिल एटम ने सीओ लिगेंड के साथ मिलकर NiCO4 कॉम्प्लेक्स बनाया तो उस स्थिति में जो सीओ होता है वो क्या है, एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है। वो क्या करता है, फोर एस के इलेक्ट्रॉन थ्री डी ऑर्बिटल में शिफ्ट करता है। जैसे ही फोर एस के इलेक्ट्रॉन थ्री डी ऑर्बिटल में शिफ्ट हो जाता है, इस स्थिति में फोर एस ऑर्बिटल में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है अब सीओ के लिगेंड यहाँ पे आके अपने इलेक्ट्रॉनों को क्या करते हैं, फिल करते हैं। सबसे पहले वह फोर एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को फिल करेंगे, फिर फोर पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों को फिल करेंगे। इलेक्ट्रॉनों को फिल करते ही वह हमको क्या देते हैं, sp3 संकरण देते हैं। और साथ ही हम देखते हैं कि थ्री डी में कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, यानी कि अयुग्मित नहीं है। इस स्थिति में हमारा जो कंपाउंड होगा वह क्या हो जाएगा, अनुचुंबकीय प्रकृति का होगा, यानी डायमैग्नेटिक प्रकृति का होगा। अब हम NiCl4 2- molecules को देखते हैं। इस कंपाउंड में Ni पर प्लस टू चार्ज है और जब हमने निकिल का ग्राउंड स्टेट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा तो थ्री डी ऑर्बिटल में एट इलेक्ट्रॉन है और फोर, फोर एस ऑर्बिटल में टू इलेक्ट्रॉन है, जबकि फोर पी ऑर्बिटल में कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। जब Nickel plus two oxidation state में आएगा तो फोर एस से टू इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे। साथ ही हम जानते हैं जो क्लोरीन लिगेंड है यह क्या है, एक वीक लिगेंड है। इस स्थिति में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का पेयर अप होना क्या नहीं है, असंभव है, क्योंकि क्लोरीन लिगेंड यहाँ पे पेयर अप नहीं करेगा इलेक्ट्रॉनों को और फोर एस और फोर पी ऑर्बिटल खाली रह जाएगा जब फोर एस से इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे। तो सबसे पहले chlorine ligand four S orbital में इलेक्ट्रॉनों को फिल करेगा, फिर फोर पी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों को फिल करेगा और साथ ही हमको क्या मिलेगा, sp3 संकरण मिलेगा। और जो कैसा कंपाउंड होगा हमारा, अनुचुंबकीय, क्योंकि यहाँ पे हमको अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, यानी कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, ठीक है।